नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का हमारे यूट्यूब के चैनल GK with RJ में। आज हम डिस्कस करने वाले हैं MPPSC prelims 2017 के क्वेश्चन पेपर के बारे में। इससे पहले लास्ट दो लेक्चरों में मैंने 2018 और 2019 के क्वेश्चन पेपर डिस्कस कर चुका हूँ। चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों। ये सब्जेक्ट है दोस्तों जहाँ से mppsc prelims में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो आप देख सकते हैं सब्जेक्ट जो है इसमें इंक्लूड है Madhya Pradesh, geography, history, polity, economics, sports, current affairs, computer, environment, science. चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज के पहले क्वेश्चन के साथ। इसमें हमसे बोला है कि राजा राम मोहन राय को राजा की उपाधि किसने विभूषित किया। तो दोस्तों राजा राम मोहन रॉय जो थे इन्हें राजा की उपाधि जो है मुगल सम्राट अकबर द्वितीय के द्वारा दी गई थी। तो इसका आंसर हो जाएगा डी, मुगल सम्राट अकबर द्वितीय। बढ़ते हैं दोस्तों अगले सवाल की ओर। इसमें हमसे बोला है कि 1909 का अधिनियम संबंधित था। तो दोस्तों 1909 का जो एक्ट है जो कि मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म्स के नाम से जाना जाता है, इसमें सेपरेट इलेक्टोरेट की बात करी गई थी। तो इसका आंसर हो जाएगा ए, पृथक मताधिकार क्षेत्र के लागू करने से। बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। इसमें हमसे बोला है कि ग्यारह सौ चौरानवे के चंदावर के युद्ध में मोहम्मद गोरी ने किसे हराया था। तो दोस्तों मोहम्मद गोरी ने ग्यारह सौ चौरानवे में कन्नौज पर आक्रमण कर राजा जयचंद को हराया था। तो इसका आंसर हो जाएगा बी, जयचंद। बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। इसमें बोला है कि गाजी मलिक किस वंश का संस्थापक था। तो दोस्तों गाजी मलिक जो है उसे गयासुद्दीन तुगलक के नाम से जाना जाता है, जिसने तुगलक वंश की स्थापना करी थी। तो इसका आंसर हो जाएगा ए, तुगलक। बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। इसमें बोला है कि भारतीय पुरातत्व का जनक किसे कहा जाता है। तो दोस्तों भारतीय पुरातत्व का जनक कहा जाता है अलेक्जेंडर कनिंघम को। तो इसका आंसर हो जाएगा ए, अलेक्जेंडर कनिंघम। इसमें हमसे पूछा है कि इनमें से किसने द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भाग नहीं लिया था। तो दोस्तों द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में जवाहरलाल नेहरू जी ने भाग नहीं लिया था। तो इसका आंसर हो जाएगा डी, जवाहरलाल नेहरू। बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। इसमें हमसे पूछा है कि निम्नलिखित में से कौन सा देश कैस्पियन सागर से सीमा नहीं बनाता। तो दोस्तों आप देख सकते हैं मैप में अज़रबैजान जो है वो कैस्पियन सागर को टच करता है, ईरान भी जो है वो टच करता है, कज़ाकिस्तान भी जो है टच करता है, बट जो इराक है दोस्तों वो बॉर्डर शेयर नहीं करता। तो इसका आंसर हो जाएगा सी, इराक।
बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। इसमें हमसे बोला है कि कयाल क्या है। तो दोस्तों कयाल जो है वो केरल के लगून है, तो इसका आंसर हो जाएगा डी, केरल के लैगून। बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। इसमें हमसे बोला है कि निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है। तो दोस्तों जो कैन्यन है वो नदी पर बनते हैं, फ्यूज़न जो है वो विंड के द्वारा बनाए जाते हैं, मोरेन जो है वो हिमनद के द्वारा बनाए जाते हैं। और दोस्तों इंसलबर्ग जो टर्म है, जो शब्द है वो माउंटेन और हिल्स से रिलेटेड है, तो इसका आंसर हो जाएगा सी, ये गलत है। बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। इसमें हमसे बोला है कि दिल्ली सल्तनत के किस वंश ने सबसे कम समय तक शासन किया। तो दोस्तों जो खिलजी वंश है उसने सबसे कम वर्ष तक शासन किया। खिलजी वंश ने लगभग 30 वर्ष तक जो है दिल्ली सल्तनत पर शासन किया। आप देख सकते हैं दोस्तों, खिलजी वंश ने 1290 से 1320 ईस्वी के मध्य जो है शासन किया। उसके बाद जो है तुगलक वंश ने 1320 से 1414 ईस्वी तक शासन किया। उसके बाद सैयद डायनेस्टी ने 1414 से 1450 ईस्वी तक शासन किया। और जो लोदी डायनेस्टी है उसने 75 वर्षों तक शासन किया, 1451 से 1526 तक। 1526 में दोस्तों बाबर ने इब्राहिम लोदी के साथ युद्ध करके पानीपत की पहली लड़ाई में जो है लोदी वंश को हराकर मुग़ल डायनेस्टी की नींव रखी थी। बढ़ते हैं दोस्तों अगले सवाल की ओर। इसमें हमसे बोला है कि लॉर्ड डफरिन के वाइसराय काल की एक महत्वपूर्ण घटना थी। तो दोस्तों लॉर्ड डफरिन जो है उनके टाइम की एक महत्वपूर्ण घटना थी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना। इसकी स्थापना हुई थी वर्ष 1885 में। इसकी स्थापना करी गई थी ए ओ ह्यूम के द्वारा। और आपको बता दूं मैं कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का जो प्रथम अधिवेशन है वो हुआ था मुंबई में, जिसके अध्यक्ष डब्ल्यू सी बनर्जी थे। बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। इसमें हमसे बोला है कि इनमें से कौन सबसे कम आयु में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष बनने वाला व्यक्ति था। तो दोस्तों अबुल कलाम आज़ाद जो है वो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सबसे कम उम्र के अध्यक्ष बने थे, तो इसका आंसर हो जाएगा बी, अबुल कलाम आज़ाद। ये आज़ाद देश के प्रथम शिक्षा मंत्री भी बने थे दोस्तों। बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर।
इसमें हमसे बोला है कि भारत में नियमित एवं वैज्ञानिक ढंग से जनगणना किस वर्ष से प्रारंभ हुई? तो दोस्तों 1872 में प्रथम बार जो है लॉर्ड मेयो ने जनगणना शुरू करवाई थी, मगर वैज्ञानिक ढंग से जो जनगणना है वो वर्ष 1881 से प्रारंभ की गई थी लॉर्ड रिपन के टाइम पर। बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। इसमें हमसे बोला है कि स्ट्रॉम्बोली क्या है? तो दोस्तों स्ट्रॉम्बोली जो है वो एक एक्टिव वॉल्केनो है, जागृत ज्वालामुखी। तो इसका आंसर हो जाएगा बी, ये इटली में है दोस्तों। बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। इसमें हमसे बोला है कि जल प्रदूषण निवारण तथा नियंत्रण अधिनियम किस वर्ष लागू किया गया? दोस्तों 1980 में जो है फॉरेस्ट एक्ट आया था, 1974 में वाटर पॉल्यूशन कंट्रोल एक्ट आया था, 1981 में जो है एयर पॉल्यूशन कंट्रोल एक्ट आया था, 1972 में वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट आया था और 1986 में एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट आया था। तो दोस्तों हमसे पूछा है कि जल प्रदूषण निवारण एवं नियंत्रण अधिनियम जो है वो किस वर्ष आया था? तो वो आया था 1974 में। तो इसका आंसर हो जाएगा बी। बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। इसमें हमसे बोला है कि 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में जनसंख्या घनत्व कितना है? तो दोस्तों 2011 की जो जनगणना हुई थी उसमें भारत का जनसंख्या घनत्व जो है वो 382 है। तो इसका आंसर हो जाएगा सी। बात करें दोस्तों 2001 की जनगणना की, तो इस समय भारत का जो जनसंख्या घनत्व या पॉपुलेशन डेंसिटी थी 324। बात करें पॉपुलेशन डेंसिटी की, तो भारत में बिहार जो है उसकी पॉपुलेशन डेंसिटी सबसे ज़्यादा है और सबसे कम है अरुणाचल प्रदेश की। बढ़ते हैं दोस्तों अगले सवाल की ओर। इसमें हमसे बोला है कि अफीम का वानस्पतिक नाम क्या है? तो अफीम का वानस्पतिक नाम है दोस्तों पेपेवर सेमनीफेरम। तो इसका आंसर हो जाएगा बी, पेपेवर सेमनीफेरम। बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। इसमें हमसे बोला है कि विश्व से चेचक का उन्मूलन घोषित हुआ। तो दोस्तों वर्ष उन्नीस सौ उन्नीस अस्सी में विश्व से जो है चेचक का उन्मूलन घोषित हुआ। तो इसका आंसर हो जाएगा 1980। इसमें हमसे बोला है कि जीवाणु भोजी बैक्टीरियोफेज क्या है? तो दोस्तों जीवाणु भोजी जो है वो जीवाणु को संक्रमित करने वाला जीवाणु है। तो इसका आंसर हो जाएगा डी।
इस सवाल में हमसे पूछा है कि पौधों में अर्धसूत्री विभाजन के अध्ययन के लिए सबसे उपयुक्त भाग होगा। तो दोस्तों परागकोश जो है पौधों में अर्धसूत्री विभाजन के अध्ययन के लिए सबसे उपयुक्त भाग होता है, तो इसका आंसर हो जाएगा सी, परागकोश। इस सवाल में हमसे पूछा है कि ध्वनि तरंगों का सबसे तीव्र प्रगमन कहाँ होता है। जो साउंड वेव्स होती है वो सबसे फास्ट किस में ट्रेवल करती है? तो दोस्तों ये ठोस में जो है सबसे फास्ट ट्रेवल करती है, तो इसका आंसर हो जाएगा ए, ठोस। बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। इसमें हमसे पूछा है कि निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है। तो दोस्तों जो लिपुलेख ला है वो उत्तराखंड में है, जो नाथुला है वो सिक्किम में है, जो रोहतांग है वो हिमाचल प्रदेश में और पालघाट केरल में है। तो दोस्तों नाथुला जो है वो सिक्किम में है, तो इसका आंसर हो जाएगा बी। ये गलत बताना था हमें। बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। इसमें हमसे बोला है कि समप्राय मैदान संबंधित है। समप्राय मैदान को दोस्तों पेनी प्लेन भी बोला जाता है, जो कि रिवर्स के द्वारा बनाए जाते हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा डी, नदी से। इस सवाल में हमसे बोला है कि निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है। तो दोस्तों विटामिन ए जो है उसकी खोज करी थी मैकुलन ने, विटामिन बी जो है उसकी खोज भी करी थी मैकुलन ने, विटामिन सी जेम्स लिंड ने और विटामिन डी जो है दोस्तों वो हॉपकिंस ने करी थी इसकी खोज। तो ये गलत हो जाएगा क्योंकि पॉल मूलर जो है वो डी डी टी जो है उससे रिलेटेड है, तो विटामिन डी की जो खोज है वो हॉपकिंस ने करी थी, तो इसका आंसर हो जाएगा डी, गलत बताना था हमें। बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। इसमें हमसे पूछा है कि लेंस की शक्ति मापी जाती है। तो दोस्तों जो लेंस है उसकी यूनिट है डायोप्टर, इससे जो है इसकी इसका मेज़रमेंट किया जाता है, तो इसका आंसर हो जाएगा ए, डायोप्टर। बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। इसमें बोला है निम्नलिखित में से किसे एक स्नेहक ल्यूब्रिकेंट के रूप में भी प्रयोग किया जाता है। तो दोस्तों जो ग्रेफाइट है उसे ल्यूब्रिकेंट के रूप में भी प्रयोग किया जाता है। बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। इसमें हमसे बोला है कि निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र टोडा जनजाति का मूल निवास क्षेत्र है। तो दोस्तों जो टोडा जनजाति है वो नीलगिरी की पहाड़ियाँ जो है वहाँ पे पाई जाती है। नीलगिरी की पहाड़ियाँ दोस्तों तमिलनाडु में लोकेटेड है। इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों नीलगिरी पहाड़ियाँ। बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। इसमें हमसे बोला है कि रास तनुरा तेल शोधनशाला कहाँ पर स्थित है। तो दोस्तों ये स्थित है सऊदी अरेबिया में, तो इसका आंसर हो जाएगा सी, सऊदी अरेबिया।
इसमें बोला है कि मनुष्य की आँख में किसी वस्तु का प्रतिबिंब कहाँ बनता है? तो दोस्तों वस्तु का प्रतिबिंब बनता है रेटिना में, तो इसका आंसर हो जाएगा डी, रेटिना। इसमें हमसे बोला है कि मानवों में गुर्दे निम्नलिखित में से किस प्रणाली के अंग है? तो दोस्तों जो गुर्दे होते हैं वो एक्सक्रीशन का काम करते हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा C, excretion. Question number thirty one में हमसे बोला है कि निम्नलिखित में से कौन सा रोग प्रोटोजोआ के द्वारा होता है? तो दोस्तों जो मलेरिया है वो प्रोटोजोआ के द्वारा होता है, तो इसका आंसर हो जाएगा डी, मलेरिया। मलेरिया रोग जो है दोस्तों मच्छरों के काटने से होता है। बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। इसमें हमसे बोला है कि संवहन द्वारा ऊष्मा का स्थानांतरण हो सकता है। तो दोस्तों संवहन द्वारा ऊष्मा का स्थानांतरण हो सकता है गैस एवं द्रव में, तो इसका आंसर हो जाएगा सी, गैस एवं द्रव। इसमें हमसे बोला है कि हास गैस या लाफिंग गैस कौन सी होती है? तो दोस्तों नाइट्रस ऑक्साइड जो है वो लाफिंग गैस कहलाती है, तो इसका आंसर हो जाएगा बी, नाइट्रस ऑक्साइड। इसमें हमसे बोला है कि तड़ित बिजली चमकना से वृक्ष में आग भी लग सकती है क्योंकि इसमें अत्यधिक मात्रा में होती है। तो दोस्तों इसमें अत्यधिक मात्रा में विद्युत ऊर्जा होती है, जिसकी वजह से जो है बिजली चमकने की वजह से वृक्ष में आग भी लग सकती है। बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। इसमें बोला है कि जम्मू कश्मीर की आठ वर्षीय तजामुल इस्लाम किस खेल से संबंधित है? तो दोस्तों ये किक बॉक्सिंग किक बॉक्सिंग से संबंधित है, तो इसका आंसर हो जाएगा बी, किक बॉक्सिंग। इसमें हमसे पूछा है कि अमिताभ विजयवर्गीय किस खेल से संबंधित है? तो दोस्तों अमिताभ विजयवर्गीय जो है वो क्रिकेट से संबंधित है, तो इसका आंसर हो जाएगा सी, क्रिकेट। इस सवाल में हमसे बोला है कि उन्नीस सौ सत्तासी में खेले गए क्रिकेट विश्व कप का नाम क्या रखा गया था? तो दोस्तों उन्नीस सौ सत्तासी में जो क्रिकेट विश्व कप है उसका नाम रखा गया था रिलायंस कप, तो इसका आंसर हो जाएगा ए, रिलायंस कप। इसमें हमसे बोला है कि सचिन तेंदुलकर को अर्जुन पुरस्कार किस वर्ष प्रदान किया गया? तो दोस्तों अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है उन्नीस सौ चौरानवे में सचिन तेंदुलकर जी को, तो इसका आंसर हो जाएगा बी, 1994। इसमें बोला है राष्ट्रमंडल खेलों का प्रारंभ किस वर्ष से हुआ? तो दोस्तों वर्ष 1930 से जो है राष्ट्रमंडल खेलों का आरंभ किया गया था, तो इसका आंसर हो जाएगा 1930।
इसमें हमसे बोला है कि निम्नलिखित में से कौन सा देश टी ट्वेंटी क्रिकेट विश्व कप में कभी भी विजेता नहीं रहा है? तो दोस्तों भारत जो है वर्ष 2007 में विजेता बना था। इंग्लैंड भी जो है विजेता रह चुका है और पाकिस्तान भी विजेता रह चुका है, बट ऑस्ट्रेलिया ने जो है आज तक कभी भी टी ट्वेंटी में कोई भी विश्व कप नहीं जीता है। तो इसका आंसर हो जाएगा बी, ऑस्ट्रेलिया। जबकि देखा जाए तो ओडीआई क्रिकेट में दोस्तों पाँच बार जो है ऑस्ट्रेलिया विश्व कप जीत चुका है। इंडिया जो है वो दो बार विश्व कप जीत चुका है और इंग्लैंड जो है वो एक बार विश्व कप जीत चुका है। बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। इसमें हमसे बोला है कि निम्न में से कौन मध्य प्रदेश का हॉकी खिलाड़ी था? तो दोस्तों समीर दाद जो है वो मध्य प्रदेश से बिलोंग करते हैं, जो कि हॉकी के खिलाड़ी है। इसमें हमसे बोला है कि पारसी क्लब की स्थापना किस खेल की परंपरा प्रारंभ हुई? तो दोस्तों पारसी क्लब जो है वो क्रिकेट से रिलेटेड था, तो इसका आंसर हो जाएगा सी, क्रिकेट। इसमें हमसे बोला है कि रूप सिंह स्टेडियम कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों रूप सिंह स्टेडियम जो है वो ग्वालियर में स्थित है, तो इसका आंसर हो जाएगा ए, ग्वालियर। बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। इसमें हमसे बोला है कि निम्न में से किस वर्ष का ओलंपिक लंदन में नहीं हुआ था? दोस्तों 2012 में जो है लंदन में ओलंपिक हुए थे, 1948 में भी लंदन में ओलंपिक हुए थे, 1908 में भी हुए थे, बट जो 1968 है इस टाइम पे लंदन में ओलंपिक नहीं हुए थे, तो इसका आंसर हो जाएगा बी, 1968। इसमें हमसे बोला है कि इंटरनेट की उस सेवा को जो ऑडियो और वीडियो वार्तालाप प्रदान करती है उसे क्या कहते हैं? तो दोस्तों उसे वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग कहा जाता है, तो इसका आंसर हो जाएगा सी, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग। इसमें बोला है कि निम्न में से कौन सा एक वेब ब्राउज़र नहीं है? तो दोस्तों ओपेरा जो है एक वेब ब्राउज़र है, विवाल्डी भी एक वेब ब्राउज़र है, मोजिला फायरफॉक्स भी एक वेब ब्राउज़र है, बट गूगल ऐप्स जो है वे एक वेब ब्राउज़र नहीं है, तो इसका आंसर हो जाएगा बी, गूगल ऐप्स। इसमें हमसे बोला है कि मॉडेम परिवर्तित करता है। तो दोस्तों जो मॉडेम होता है उसका काम होता है एनालॉग सिग्नल को डिजिटल सिग्नल में कन्वर्ट करना और डिजिटल सिग्नल को एनालॉग सिग्नल में कन्वर्ट करना, ये दोनों ही काम करता है दोस्तों। जो मॉडेम होता है उसका फुल फॉर्म होता है दोस्तों मॉड्यूलेशन एंड डीमॉड्यूलेशन, तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ए और बी दोनों।
इसमें हमसे बोला है कि निम्नलिखित में से किस अधिनियम द्वारा संवैधानिक निरंकुशता का सिद्धांत प्रवृत्त किया गया था? तो दोस्तों संवैधानिक निरंकुशता का सिद्धांत जो है वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 के द्वारा किया गया था। तो इसका आंसर हो जाएगा सी, 1935 का भारत सरकार अधिनियम। इसमें हमसे बोला है दोस्तों कि ट्रिपल डब्ल्यू या डब्ल्यू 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 का आविष्कारक कौन है? तो दोस्तों अठारह सौ सॉरी दोस्तों उन्नीस सौ उनब्बे में टिम बर्नर्स ली के द्वारा जो है इसकी खोज करी गई थी। तो इसका आंसर हो जाएगा बी, टिम बर्नर्स ली। बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। इसमें हमसे बोला है कि कंप्यूटर सुरक्षा के संदर्भ में क्रैकर्स किस नाम से जाने जाते हैं? तो दोस्तों क्रैकर्स जो है वो ब्लैक हैट हैकर्स के नाम से जाने जाते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा ए, ब्लैक हैट हैकर्स। बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। इसमें हमसे बोला है कि डक डक गो क्या है? तो दोस्तों डक डक गो जो है एक सर्च इंजन है। तो इसका आंसर हो जाएगा ए, सर्च इंजन। इसमें बोला है कि एथरनेट एक उदाहरण है। तो दोस्तों एथरनेट जो है वो लोकल एरिया नेटवर्क का एक उदाहरण है। तो इसका आंसर हो जाएगा बी, लोकल एरिया नेटवर्क। इसमें बोला है कि आइन उल मुल्क मुल्तानी ने इनमें से किस शासक के अधीन सेवा नहीं की थी? तो दोस्तों आइन उल मुल्क जो है इन्होंने इल्तुतमिश के टाइम पे सेवा नहीं की थी। तो इसका आंसर हो जाएगा डी। अलाउद्दीन खिलजी के टाइम पे इन्होंने सेवा की थी, मोहम्मद बिन तुगलक के टाइम पे भी इन्होंने सेवा की थी, फिरोज़ तुगलक के टाइम पे भी की थी। तो इसका आंसर हो जाएगा डी, इल्तुतमिश। बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। इसमें बोला है कि जो रूट किस खेल से संबंधित है? दोस्तों जो रूट जो है वो इंग्लैंड के क्रिकेटर है। तो इसका आंसर हो जाएगा ए, क्रिकेट, जो क्रिकेट से संबंधित है। इसमें हमसे बोला है दोस्तों प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जैकब जुमा से जुलाई 2016 में मिले थे जो है। तो दोस्तों 2016 में साउथ अफ्रीका के प्रधानमंत्री जो राष्ट्रपति थे उनका नाम था जैकब जुमा। बट रिसेंटली जो है अभी वर्ष 2020 की अगर हम बात करें तो वहाँ के राष्ट्रपति है सिरिल रामाफोसा। इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों डी, दक्षिण अफ्रीका के राष्ट्रपति। बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। इसमें बोला है कि फुटबॉल के मोहन बागान क्लब की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो दोस्तों इसकी स्थापना हुई थी वर्ष अठारह सौ उनब्बे में। तो इसका आंसर हो जाएगा सी, अठारह सौ उनब्बे। इसमें बोला है स्टेट डाटा सेंटर प्रारंभ करने वाला पहला भारतीय राज्य कौन सा है?
तो दोस्तों हिमाचल प्रदेश जो है वह पहला भारतीय राज्य है जिसने स्टेट डाटा सेंटर प्रारंभ किया है। तो इसका आंसर हो जाएगा डी, हिमाचल प्रदेश। इसमें बोला है कि 2016 में भारतीय जनता पार्टी ने निम्नलिखित में से किस राज्य में पहली बार सरकार बनाई? तो दोस्तों भारतीय जनता पार्टी ने वर्ष 2016 में पहली बार असम सरकार असम में सरकार बनाई है। तो इसका आंसर हो जाएगा ए। इस सवाल में पूछा है कि भवानी प्रसाद मिश्र का जन्म स्थान था। तो दोस्तों भवानी प्रसाद मिश्र जो है इनका जन्म हुआ था मध्य प्रदेश के होशंगाबाद ज़िले में। तो इसका आंसर हो जाएगा डी, होशंगाबाद। इसमें बोला है कि सुनील लांबा है। तो दोस्तों सुनील लांबा जो है भारत के तेईसवें नौसेना प्रमुख रहे थे। तो इसका आंसर हो जाएगा सी। ये उस समय के करंट अफेयर्स पे बेस्ड सवाल थे दोस्तों। बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। इसमें बोला है कि मई 2016 में निम्नलिखित में से किस देश में पहली बार महिला राष्ट्रपति बनी? तो दोस्तों मई 2016 में ताइवान में पहली बार कोई महिला राष्ट्रपति पद पर नियुक्त की गई थी। तो इसका आंसर हो जाएगा ए, ताइवान। इस सवाल में पूछा है कि 2016 के फ्रेंच ओपन पुरुष का एकल का खिताब किसने जीता? तो दोस्तों नोवाक नोवाक जोकोविच जो है उन्होंने फ्रेंच ओपन का पुरुष एकल का खिताब जीता है। तो इसका आंसर हो जाएगा बी। इसमें बोला है कि निम्नलिखित में से कौन सी पर्वत श्रृंखला भारत में केवल एक राज्य में फैली है? तो दोस्तों अरावली जो है वो राजस्थान, हरियाणा और दिल्ली में फैली है। सतपुड़ा जो है मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में फैली है। अजंता जो है सिर्फ और सिर्फ महाराष्ट्र में फैली है। तो हमसे पूछा गया है केवल एक राज्य, तो दोस्तों इसका आंसर यही हो जाएगा अजंता। बढ़ते हैं दोस्तों अगले सवाल की ओर। राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग के अध्यक्ष का कार्यकाल कितना होता है? तो दोस्तों राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष का कार्यकाल होता है पाँच वर्ष का। बट दोस्तों रिसेंटली अमेंडमेंट करके जो है इसका कार्यकाल तीन वर्ष कर दिया गया है। बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। इसमें बोला है कि इनमें से वह प्रथम नेता कौन था जिसने भारत में मजदूर आंदोलन को संगठित किया था? तो दोस्तों एन एम लोखंडे जो है वह भारत के प्रथम नेता थे जिन्होंने भारत में मजदूर आंदोलन को संगठित किया था। बढ़ते अगले सवाल की ओर। इसमें बोला है कि मनोहर आइव को पॉकेट हरक्यूलिस कहा जाता था, वे एक थे। तो दोस्तों वे एक बॉडी बिल्डर थे। तो इसका आंसर हो जाएगा डी, बॉडी बिल्डर।
इस सवाल में हमसे पूछा है कि रंजीत सबवन और बहादुर सबवन क्या है? तो दोस्तों रंजीत सबवन और बहादुर सबवन जो है वो धान की दो नई किस्में हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा सी। बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। इसमें बोला है कि मई 2016 में रॉड्रिगो ड्यूटर्टे किस देश के राष्ट्रपति निर्वाचित हुए थे? तो दोस्तों ये 2016 में फिलीपींस के राष्ट्रपति निर्वाचित हुए थे, तो इसका आंसर हो जाएगा डी, फिलीपींस। बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। इसमें हमसे बोला है कि धंगदेव किस वंश का शासक था? तो दोस्तों धंगदेव जो है वो जेजक भुक्ति के चंदेल का शासक था, तो इसका आंसर हो जाएगा ए, जेजक भुक्ति के चंदेल। बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। इसमें बोला है कि हबीब तनवीर का जन्म निम्नलिखित में से किस स्थान पर हुआ था? तो दोस्तों इनका जन्म हुआ था छत्तीसगढ़ के रायपुर ज़िले में, तो इसका आंसर हो जाएगा ए, रायपुर। इसमें बोला है कि 27 मई 2016 को ममता बनर्जी को पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री की शपथ जो है वो किसने दिलाई थी? तो दोस्तों इन्हें शपथ दिलाई थी केसरीनाथ त्रिपाठी ने, तो इसका आंसर हो जाएगा बी। ये उस समय के करंट अफेयर्स का सवाल है दोस्तों, जब पश्चिम बंगाल में चुनाव हुए थे और ममता बनर्जी नई मुख्यमंत्री नियुक्त हुई थी, तो इन्हें वहाँ के गवर्नर केसरीनाथ त्रिपाठी ने शपथ दिलाई थी। बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। इसमें बोला है कि जून 2016 में इनमें से जिन्हें विश्व के सबसे बड़े व्यापारिक संगठन इंटरनेशनल चैम्बर्स ऑफ कॉमर्स का अध्यक्ष चुना गया था, उनका नाम क्या है? तो दोस्तों इनका नाम था सुनील भारती मित्तल, तो इसका आंसर हो जाएगा डी, सुनील भारती मित्तल। इस सवाल में हमसे पूछा है कि भारतीय स्टेट बैंक की स्थापना कब हुई थी? तो दोस्तों भारतीय स्टेट बैंक जो है इसकी स्थापना हुई थी वर्ष 1955 में, तो इसका आंसर हो जाएगा बी, 1955। इसमें बोला है कि दिल्ली के पूर्व पुलिस आयुक्त बी एस बस्सी को 2016 में किस पद पर नियुक्त किया गया था? तो दोस्तों इन्हें यूपीएससी का मेंबर नियुक्त किया गया था। ये उस समय के करंट अफेयर्स पे बेस्ड सवाल थे, तो इसका आंसर हो जाएगा डी। इसमें हमसे बोला है कि राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी ने मई 2016 में निम्नलिखित में से किस देश की यात्रा की? तो दोस्तों इन्होंने चाइना से जो है मतलब चाइना की यात्रा की थी, तो इसका आंसर हो जाएगा सी, चीन। इसमें हमसे बोला है कि वस्तु एवं सेवा कर एक टास्क फोर्स द्वारा प्रस्तावित किया गया था, जिसके अध्यक्ष थे, तो दोस्तों इसके अध्यक्ष थे विजय केलकर, तो इसका आंसर हो जाएगा ए, विजय केलकर। दोस्तों मैं आप लोगों को जीएसटी के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स बता दूं। जीएसटी जो है वो 1 जुलाई 2017 से लागू कर दिया गया था पूरे भारत में।
दोस्तों जीएसटी जो है वो 101 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट के द्वारा इंडिया में लागू किया गया था। जीएसटी जो है वो एक प्रकार का इनडायरेक्ट टैक्स है जो सभी प्रकार के इनडायरेक्ट टैक्सेस को अपने अंदर सम्मिलित कर लेता है। बढ़ते हैं दोस्तों अगले सवाल की ओर। इसमें हमसे बोला है कि मूल कर्तव्यों का उल्लेख संविधान में कब किया गया था। तो दोस्तों जो फंडामेंटल ड्यूटीज़ है वो जब कॉन्स्टिट्यूशन हमारा लागू हुआ था 26 जनवरी 1950 को, उस समय तो कॉन्स्टिट्यूशन में इन्वॉल्व नहीं थे, बट जो फोर्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट हुआ था 1976 में, उसके द्वारा जो है इसे संविधान में सम्मिलित किया गया था। तो इसका आंसर हो जाएगा C, forty second constitutional amendment act of 1976। बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। इसमें बोला है कि राज्य और केंद्र सरकार को प्राधिकार प्राप्त होता है। तो दोस्तों राज्य और केंद्र सरकार जो है अपनी शक्तियाँ प्राप्त करते हैं भारत के संविधान से। भारत का संविधान जो है उन्हें शक्तियाँ प्रदान करता है। तो इसका आंसर हो जाएगा इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन। बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। इसमें हमसे बोला है कि निम्नलिखित में से किसे एक दबाव समूह माना जा सकता है। दबाव समूह यानी प्रेशर ग्रुप। तो दोस्तों प्रेशर ग्रुप जो है मजदूर संघ के सदस्यों को माना जा सकता है। तो इसका आंसर हो जाएगा डी। अगले सवाल को देखते हैं। इसमें बोला है कि सानिया मिर्जा के मिक्स्ड डबल्स का पार्टनर इयान डो, डोडिज किस देश से है। तो दोस्तों ये क्रोशी क्रोएशिया के थे। तो इसका आंसर हो जाएगा डी, क्रोएशिया। इसमें हमसे बोला है कि सुहेल सेठ की उस पुस्तक का नाम क्या है जिसका विमोचन जून 2016 में लंदन में हुआ था। तो दोस्तों ये जो पुस्तक है इसका नाम था मंत्रास फॉर सक्सेस। इसका आंसर हो जाएगा ए। इसमें हमसे बोला है कि बारहवीं पंचवर्षीय योजना की अवधि क्या है। तो दोस्तों बारहवीं पंचवर्षीय योजना जो है इसकी अवधि है 2012 से 2017। दोस्तों बारहवीं पंचवर्षीय योजना जो है वो 2015 में ही समाप्त कर दी गई थी और प्लानिंग कमीशन को हटाकर जो है एक इंस्टीट्यूशन इस्टेब्लिश किया गया था जिसका नाम था NITI Aayog, national institution for transforming India. तो दोस्तों जो बारहवीं पंचवर्षीय योजना थी वो 2012 से 2017, इसका आंसर हो जाएगा। बढ़ते अगले सवाल की ओर। इसमें बोला है कि इंडिया विज़न 2020 किसके द्वारा तैयार किया गया है। तो दोस्तों इंडिया विज़न 2020 जो है वो एस एस पी गुप्ता समिति के द्वारा तैयार किया गया था। बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर।
इसमें बोला है कि निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही नहीं है। तो दोस्तों प्रथम जलवायु सम्मेलन जो है वो वर्ष उन्नीस सौ उनासी में हुआ था। प्रथम पृथ्वी शिखर सम्मेलन जो है वर्ष उन्नीस सौ बयानवे में हुआ था, जिसमें एजेंडा 21 जो है किया गया था। पृथ्वी शिखर सम्मेलन उन्नीस सौ संतानवे में हुआ था। और बात करें दोस्तों मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल की, तो दोस्तों ये है ओजोन लेयर से रिलेटेड, तो इसका आंसर यही हो जाएगा क्योंकि ये कार्बन व्यापार से रिलेटेड नहीं है, ये ओजोन से रिलेटेड है। बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। इसमें बोला है कि अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है। तो दोस्तों इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड जो है यह केवल सदस्य देशों को ही ऋण प्रदान करता है। प्रेजेंट में दोस्तों इसके 190 मेंबर्स है और अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष जो है आईएमएफ का मुख्यालय है वॉशिंगटन डीसी में। इसकी स्थापना वर्ष 1944 में हुई थी दोस्तों। बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। इसमें हमसे बोला है कि 2016 में हुई भारत जिम्बाब्वे एक दिवसीय क्रिकेट श्रृंखला में man of the match series से किसे घोषित किया गया था। तो दोस्तों उस समय के करंट अफेयर्स का ये सवाल है, जिसमें के एल राहुल जो है उन्हें मैन ऑफ द सीरीज से सम्मानित किया गया था। तो इसका आंसर हो जाएगा डी। इस सवाल में पूछा है कि आईपीएल का जो सीज़न 9 था 2016 में जो हुआ था, उसका फाइनल मैच किस राज्य के स्टेडियम में खेला गया था। तो दोस्तों यह बेंगलोर में खेला गया था। तो इसका आंसर हो जाएगा ए, कर्नाटक। बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। इसमें बोला है कि रश्मि रेखा पुस्तक का लेखक कौन है। तो दोस्तों रश्मि रेखा पुस्तक जो है वो बालकृष्ण शर्मा नवीन जी के द्वारा लिखी गई थी। तो इसका आंसर हो जाएगा बी, बालकृष्ण शर्मा नवीन। बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। इसमें बोला है कि खजुराहो मंदिर से चोरी हुई उस प्रतिमा का नाम क्या था जिसे कनाडा के प्रधानमंत्री ने भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को सौंपा। तो दोस्तों इसका नाम था पैरट लेडी, जो खजुराहो के मंदिर से चोरी हो गई थी। तो इसका आंसर हो जाएगा डी, पैरट लेडी। इसमें हमसे बोला है कि निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक कालिदास के द्वारा नहीं लिखी गई है। तो दोस्तों मेघदूतम जो है वो कालिदास के द्वारा लिखी गई है, कुमार संभवम भी लिखी गई है, ऋतु संहारम भी लिखी गई है, बट उत्तर रामचरितम जो है वो नहीं लिखी गई है। तो इसका आंसर हो जाएगा सी। बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। इसमें बोला है कि मध्य प्रदेश का सबसे पुराना संगीत महाविद्यालय माधव माधव संगीत महाविद्यालय जो है वो कहाँ पर स्थित है। तो दोस्तों माधव संगीत महाविद्यालय जो है वो मध्य प्रदेश के ग्वालियर ज़िले में स्थित है। तो इसका आंसर हो जाएगा डी, ग्वालियर।
इसमें हमसे बोला है कि एक बंद अर्थव्यवस्था वह अर्थव्यवस्था है जिसमें ना तो एक्सपोर्ट होता है और ना ही इंपोर्ट होता है। मतलब इसका आंसर हो जाएगा ना निर्यात और ना ही आयात। बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। इसमें बोला है कि चंद्रशेखर आज़ाद का जन्म जो है मध्य प्रदेश के किस ज़िले में हुआ था? तो दोस्तों इनका जन्म हुआ था झाबुआ ज़िले में, तो इसका आंसर हो जाएगा सी, झाबुआ। इस सवाल में दोस्तों हमसे बोला है कि इनमें से कौन परमार वंश का शासक नहीं था? तो दोस्तों उपेंद्र जो है वो परमार वंश के शासक थे, मुंज भी जो है वो परमार वंश के शासक थे, उदयादित्य भी परमार वंश के शासक थे, बट जो गंगाई देव है वो कलचुरी डायनेस्टी के शासक थे, तो इसका आंसर हो जाएगा सी, गंगाई देव। बढ़ते हैं दोस्तों लास्ट सवाल की ओर। इसमें हमसे बोला है कि निम्नलिखित में से कौन सा ब्राह्मण ग्रंथ ऋग्वेद से संबंधित नहीं है? तो दोस्तों ये ऐतरेय ब्राह्मण जो है वो ऋग्वेद से संबंधित नहीं है। बाकी गोपथ, शतपथ और तैत्तिरीय ब्राह्मण जो है वो ऋग्वेद से, सॉरी दोस्तों, इसमें हमसे पूछा है कि निम्नलिखित में से कौन सा ब्राह्मण ग्रंथ ऋग्वेद से संबंधित है। तो दोस्तों ऐतरेय ब्राह्मण जो है वो ऋग्वेद से संबंधित है, तो इसका आंसर हो जाएगा ए, ऐतरेय ब्राह्मण। इसी के साथ हमारे इस वीडियो लेक्चर का अंत होता है। आपसे मिलते हैं अगले वीडियो लेक्चर में। अगले वीडियो लेक्चर में दोस्तों हम लोग डिस्कस करेंगे वर्ष 2016 के MPPSC prelims में पूछे गए सवाल। अगर दोस्तों आप लोगों को हमारा ये वीडियो अच्छा लगता है तो आप लोग अपने फ्रेंड्स में इसे शेयर ज़रूर कीजिए। मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक के लिए धन्यवाद।